जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों, military discipline क्या होता है? देखिए दोस्त, हमारी ज़िंदगी में हम कोई भी काम करना चाहते हो उसके लिए ज़रूरी होता है discipline. लेकिन military discipline एक अलग ही चीज़ है, उसका एक अलग ऑरा, अलग रुतबा है। आज की सब वीडियो में हम आपको बताएंगे कि military discipline को कैसे बिल्ड किया जाता है और ये कितना हद तक एक्सट्रीम लेवल पर जा सकता है। देखो साहब, मिलिट्री है क्या? ये वो ऑर्गेनाइजेशन है जो देश की सुरक्षा में काम आता है। ये पूरा देश उसी के भरोसे टिका हुआ है। आज तक लाखों फौजियों ने अपनी जान दी ताकि हम सुरक्षित रह सके। और आज जो भारत का नक्शा आप देख रहे हो, 1947 के बाद से आर्मी ने ही उसे बनाए रखा है। आर्मी का मेन काम वॉरफील्ड में होता है और वॉरफील्ड का एक ही नियम है, डू और डाई, या तो मरो या तो मारो। इसीलिए आर्मी में discipline उसी लेवल पर होता है। आप क्या चाहते हो, ट्रेनिंग के दौरान आपको क्या तकलीफें हो रही हैं, ये सब घंटा कोई फर्क नहीं पड़ता। मिलिट्री ये कहता है कि आपको जो टास्क दिया गया है उसे आपको हर हाल में पूरा करना है। मिलिट्री ये भी कहता है your own ease, comfort and safety come last, always and every time. Military discipline का कुछ स्टेप्स है। उसका फर्स्ट स्टेप शुरू होता है जब आप indian army ज्वाइन करने के बारे में सोच करके प्रिपरेशन लेना शुरू करते हो। जहां प्रिपरेशन लेते हो वहां आपके सर में बंदूक डाल के कोई नहीं बोल रहा कि आपको दौड़ना होगा, पढ़ना होगा ताकि आप indian army के उस जगह तक पहुंच सको, उस यूनिफॉर्म को पहन सको जो सपना आपने खुली आंखों से देखा है। यहीं से शुरू होता है discipline का पहला स्टेप। discipline का दूसरा स्टेप होता है जब आप एनडीए ज्वाइन करते हो ट्रेनिंग के लिए। एनडीए में आपको सुबह 4 से 5 बजे उठना है, खाना टेबल मैनर्स के साथ में खाना है, हर चीज एक रूल में बंधा हुआ है। एनडीए अपने आप में ही एक अलग दुनिया है। अगर आप एक दिन भी एनडीए के अंदर गुजारते हो तो आपको ये पता चलेगा कि ये पूरा दुनिया से एनडीए आईएमए जैसे ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट अलग है, क्योंकि वहां पर एक ऑफिसर बन रहा है, इस पूरे भारत वर्ष के सबसे बेहतरीन ऑफिसर्स। आपके ट्रेनिंग में आपको कितना भी दर्द हो रहा है, सुबह उठने में आपको कितना भी दिक्कत हो रही है, कोई फर्क नहीं पड़ता। आपको जो ट्रेनिंग, जो टास्क दिया गया है उसे आपको हर हाल में कंप्लीट करना है। एनडीए आईएमए में ट्रेनिंग को कंप्लीट करने के बाद जब आप एक ऑफिसर बनते हो, आपके कंधों पर स्टार लगता है। देखने में तो वो सिर्फ स्टार लगते हैं, लेकिन वो रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं जो आपके कंधे पर डाला गया है जब आप indian army में कमीशन लेते हो। और discipline का थर्ड स्टेप वहीं से शुरू होता है जब indian army में आप कमीशन होते हो। आपकी ड्यूटी लाइफ जब से शुरू होता है, वहां आपके कमांड में मिनिमम 120 जवान की एक कंपनी होता है और वो 120 जवान आपके फुटस्टेप को फॉलो करेगा, ऑर्डर्स को नहीं। इसीलिए आर्मी में लीडर्स बनते हैं जो फ्रंट से लीड करते हैं और उस पूरे कंपनी का discipline एक ऑफिसर के हाथ में होता है जो आपके हाथ में होगा। discipline को अगर एक सेंटेंस में कहा जाए तो उसका एक ही मतलब बनता है, जहां discipline होगा वहां एक्सक्यूजेस नहीं होंगे। Army discipline is very clear and simple. This is the task and this is the team, you have to do it, finished. Orders मिल गए हैं, आखिरी सांस तक उस ऑर्डर्स को फॉलो करना है। जो टास्क दिया है उसके रिगार्डिंग क्या हो सकता है, कितने लोगों की जाने जा सकती है, ठंड बहुत है, गर्मी बहुत है, मैं मर सकता हूं, मेरे जवान मर सकते हैं, Doesn't matter, आपको करना है हर हाल में, कोई एक्सक्यूज की जगह नहीं है। 1999 के कारगिल वॉर में जो ऑर्डर्स मिलते थे उनको एक बार देख कर आइए। कहा ऐसा जाता था कि 2 दिन में हमें टाइगर हिल चाहिए, 2 दिन के बाद मिलेंगे टाइगर हिल पे। 18 ग्रेनेडियर्स के योगेंद्र सिंह यादव को कहा गया आपको स्टिफ चढ़ाई करके ऊपर उठना है और दुश्मन को खत्म करना है, there is no excuses. और this is the highest level of discipline. इसके ऊपर discipline का कोई डेफिनेशन नहीं है, क्योंकि यहां जिंदगी और मौत का खेल है। या तो जीतो और जियो, या तो लड़ो और मरो। हार और एक्सक्यूजेस की आर्मी में कोई जगह नहीं है। और आम जिंदगी में हम जब भी कोई काम शुरू करते हैं, 1-2 महीने के बाद discipline से छूट जाते हैं, क्योंकि हमारे पास एक्सक्यूजेस होते हैं कि ये सारी वजह है जिसके वजह से मैं काम नहीं कर पाया। आर्मी में ये सब नहीं चलता है, एक्सक्यूजेस का वहां पर कोई जगह नहीं है। अगर आप अपने लाइफ में discipline को उतारना चाहते हो तो एक चीज को हमेशा के लिए त्याग दो, वो है एक्सक्यूजेस। वीडियो पसंद आने पर लाइक कीजिए, दोस्तों में शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए Indian defence YouTube channel को इसी तरह के डिफेंस रिलेटेड वीडियोस आगे देखने के लिए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।